Hello दोस्तो, इस audio lesson के अंदर हम section 47 to section 50 of the registration act 1908 को समझेंगे ये part 10 है इस act का जो की बताता है हमें effects of registration and non registration के बारे में सबसे पहले अगर हम section 47 के उपर आएं तो section 47 जो हमें doctrine of petition back के बारे में बताता है doctrine of petition back हमें section 47 के अंदर बताया गया उससे पहले हमें एक बरी section को read करते है तो हमें समझ आजाएगा कि इस doctrine के अंदर क्या बताया गया time from which register document operates कि कि किस time से मतलब कि किस दिन से वो register document operation के अंदर आता है कब से वो affected माना जाता है a register document shall operate from the time which it would have commenced to operate if no registration thereof had been required or made and not from the time of its registration कि उसका effect जो document है जिसको register कराया गया उसका effect उस दिन से नहीं आएगा जिस दिन उसको register कराया गया उसका effect उस दिन से आएगा जिस दिन उसको execute किया गया यही जो है doctor in of petition back बोलता है कि जो register documents है वो अपनी date of execution से effect के अंदर माना जाएगा और ऑपरेटिव माना जाएगा ना कि date of registration से यही हमें section 47 के अंदर बताया गया है पिर इसके बाद अगर मान लीजे कि इस section से हमें और चीज़ के अबल चलती है मान लीजे कि अगर एक register documents है तो हमें यह तो पता चल गया इस section से कि वो किस जिन से ऑपरेटिव माना जाता है अपनी date of execution से ना कि date of registration से अब मान लीजे अगर दो register document हो जाते हैं किस चीज़ से same person के द्वारा same property के regarding दो अलग-अलग person के साथ और वो भी अलग-अलग time पे तो ऐसे case के अंदर जो उनसा भी document पहले execute हुआ था वो ऑपरेटिव माना जाएगा चाहे दोनों में से कोई भी registered पहले हुआ हो मतलब एक example दूँ आपको मान लीजे एक पास एक property थी उसने बी के साथ एक document execute किया एक immobile property के regarding और बोला कि अब से ये property आपकी है लेकिन उसके बाद A क्या करता है उसी same property के लिए एक और document बनाता है और उस property को C को base देता है उस immobile property को अब ये जो दोनों document register कराने थे इस transaction के अंदर जो transaction C के साथ की गई उसको पहले register करा दिया गया लेकिन जो B के साथ की गई थी उसको बाद में register कराया गया तो यहाँ पर चाहे जो B के साथ transaction हुई थी उसको बाद में register कराया गया उससे कोई effect नहीं पड़ेगा जबकि जो B के साथ transaction हुई थी उसको operating माना जाएगा उस जिन से जिस दिन वो उसके साथ हुई थी और B के साथ हुई भी transaction को माना जायेगा ना कि C के साथ हुई भी transaction को क्योंकि दोनों में से कौन सी transaction पहले हुई थी उससे हमें मतलब होता है ना कि कौन सी transaction या कौन सी document पहले Registre हुआ था उससे तो इसी को हम doctrine of petition back भी बोलते हैं, जो कि हमें section 47 के अंदर दिया गया, अब माल लीजिए कि अगर दो documents एक ही दिन पर execute होते हैं, और register different dates पर होते हैं, तो हमें अब check करना है कि कौन सी, दोनों में से जो कौन सा instrument है, कौन सा document जो है वो operative माना जाएगा, तो हमें उसकी registration की date से होगा कि अब वो document किस दिन execute हुआ था, अब दोनों document एक ही दिन execute हुए थे, तो फिर जो उनसा दोनों में से पहले time पे execute हुआ, उस दिन में भी जो उनसा पहले execute हुआ, उसको हम operative मानेंगे, तो उससे हमें उसकी priority पता चल जाएगी, तो यही section 47 के अंदर दिया गया है, फि document, मतलब की बोल रहा है कि अगर हमारे पास किसी property के regarding कोई register document है, तो वो oral agreement की against effect करेगा, क्या बोलता है कि all non-testamentary documents duly registered under this act, कि जो भी non-testamentary instrument है, इस act के अंदर register किये गए है, and relating to any property, whether movable or immovable, और किसी भी property से related हो सकते हैं, चाहिए वो property movable हो, चाहिए वो property immovable हो, shall take effect against any order, agreement or declaration relating to such property, unless where the agreement or declaration has been accompanied or followed by a delivery of possession, अब यहाँ पर क्या बता रहा है कि अगर इस तरीके के कोई oral agreement हुआ है, तो वो नहीं माना जाएगा, जो registered है, वो माना जाएगा, लेकिन यहीं पर देखिए, इसमें दो exception दे दी, क्या exception दी इसकी, पहला तो बोल जिया कि अगर वो registered document है, तो उसको हम नहीं value देंगे, अगर उससे पहले कोई oral agreement हुआ था, जिसके साथ साथ उसके possession की delivery भी कर दी गई थी, तो वो इसकी exception के अंदर आ जाएगा, ऐसे ही जो दूसरी exception यहाँ पर दी गई, वो किसकी दी गई? मोडगेज की, मोडगेज by deposit of title deeds, under section 58 clause F of transfer of property act के अंदर जो होता है, तो वो भी इसकी exception मानी जाती है, तो अगर किसी चीज़ की title deposit कर दी गई, किसी मोडगेज की, तो वो अगर orally भी की गई है, मतलब एक तरीके से हमने deposit कर दी, तो उसका effect ज्यादा होगा, इसका in comparison to, अगर ह ये दो exceptions है, section 48 के अंदर जो बोलती है कि register document relating to property went to take effect against oral agreement की, जो register document है वो oral agreement के against effect करेंगे, लेकिन इन दो जगाओं पर वो register document की value नहीं रहेगी, फिर अगर इसके बाद हम आए section 49 के उपर, section 49 बहुत important section है, section 49 को अगर हम read करें, तो section 49 हमें क्या बोलता है, no document required by section 17 to be registered shell, अब एक तरीके से, ये जो section 49 है, इसी की बजे से section 17 है, वो effect के अंदर आता है, इसलिए section 49 भी अपने आप में उतना ही important है, जितना section 17 है, तो section 49 की बजे से section 17 effect के अंदर आता है, ये बोलता है कि कोई भी document, जो की section 17 के अंदर दिया गया है, वो registered होना चाहिए, अगर वो register नहीं होगा, तो उस document से किसी भी immovable property की transaction पे कोई effect नहीं पड़ेगा, दूसरी चीज़, confer any power to adopt की कोई भी जो document है, वो power to adopt नहीं दे पाएगा, as a consequence of non-registration of that document, और तीसरी बात की, वो जो document होगा, वो as a evidence, उस transaction के अंदर, जो की उस property को effect कर रही है, use नहीं हो पाएगा, उसको हम as evidence use नहीं कर पाएगे, जब तक की, वो document जो है, वो registered नहीं हो जाता, तो जब तक वो document रजिस्टर नहीं हो जाता, तो ये तीन effect आएगे, कि नहीं उस immovable property पे कोई effect आएगा, नहीं वो power to adopt का document माना चाहेगा, नहीं उसको as evidence और transaction के लिए use किया जा सकता है, लेकिन, अब यहाँ पे हमारे पेसे case है, नंद सिंग वर्सिस सेवा सिंग, AIR 1959, क्या नाम है case का, नंद सिंग वर्सिस सेवा सिंग, यहाँ पे हमें दो sections को combination समझा है, section 49 of registration act and section 91 of evidence act, यह बोलता है कि जो section 49 और section 91 evidence act का, इसका effect क्या आता है कि जो document है, जिसको register कराने की जुरुरत थी, वो as evidence receivable नहीं होगा, उस particular matter के अंदर, क्योंकि उसको हमने registration नहीं कराया था, और उसके साथ साथ, अगर उसके अंदर कोई और other proof भी थे, जैसे कि oral या फिर किसी और तरीके से, तो वो भी section 91 के बज़े से exclude हो जाएंगे, जो कि उस transaction के अंदर कोई write का transfer होने को बताते हैं, कोई भी transaction उस particular transaction के अंदर बताते हैं, इसके regarding हमें सिरफ fact देखने हैं, या फिर यह देखना है कि क्या यह transaction exist कर रही थी या नहीं कर रही, तो फिर वो as evidence receivable होंगे, otherwise वो as evidence receivable नहीं होंगे, अब यहीं पे अगर हम इसका provision पढ़े हैं, provision हमें क्या बोलते हैं कि provided that an unregistered document affecting immobile property and required by the act of transfer of property act to the registered may be receivable as evidence of a contract now suit for specific performance under chapter 2 of the specific relief fact और as evidence of any collateral transaction not required to be affected by registered instrument, तो दो जगाए बताए गई जहां पे अभी भी वो document जो हो use किया जा सकता है, एक तो collateral transaction के लिए, कि उसके इलाब अगर कोई और transaction थी तो उसके अंदर उसको use किया जा सकता है, और साथ ही साथ specific performance कराने के लिए भी उसको use कराया जा सकता है, specific performance जो कि हमें section 9 से लेके section 24 और 25 और specific relief act के अंदर दी जाती है, chapter 2 के अंदर, अब माल लीजे कि उनमेंसे जो transaction है वो divisible है, एक पार्ट जो था वो unregistered है और उसको register कराने की जरूएत नहीं थी और दूसरा पार्ट जो है उसको register कराने की जरूएत थी और हमने उसको register नहीं कराया, तो जो उनसा पार्ट उसमें से registration के लिए ज़रूरी नहीं थी जिसको हमने register नहीं भी कराया तो हम उसको as a evidence use कर सकते है इसलिए इस provision की बज़े से जो section 14 in का यह provision है अगर एक unregistered sale deed होती है उसको हम as a evidence use कर सकते है specific performance के लिए अगर कोई specific performance dispute के अंदर होती है तो हम उसको use कर सकते है as a evidence फिर उसके बाद यह हमने section 49 के अंदर समझा फिर section 50 हमें बताता है certain registered documents relating to land take effect against unregistered documents क्या बोलता है इसके अंदर इसके अंदर बताता है कि अगर हम इसको read करें every document of the kind mentioned in clause जो भी जो documents सारे बताये गए है clause a b c d of section 17 subsection 1 and clause a and b of section 18 के अंदर shall if duly registered अगर वो duly registered होते है take effect as regards to the property comprise therein against every unregistered document तो वो हर एक unregistered document के against effect में आ जाएंगे अगर हमारे पास इस regarding कोई भी अगर register document है यह जो हमें बताये गए है section 17 के a b c d या फिर subsection 1 of के clause a and b of section 18 के अंदर तो अगर ऐसे कोई भी इनके regarding हमारे पास कोई भी register document है तो वो unregistered document से ज़्यादा valuable होंगे उनके effect के अंदर आ जाएंगे same properly and not being decree और लेकिन वो decree या order नहीं होनी चाहिए code की whether such unregistered document भी same nature or registered document or not चाहे वो unregistered document जो है वो same nature के है उन register documents या फिर same nature के नहीं है फिर subsection 2 बोलता है nothing in subsection 1 applies to lease exempted under the provision of subsection 1 of section 17 लेकिन ये lease के उपर applicable नहीं होता जो section 17 लेकिन के subsection 1 के अंदर दी गई है अगर हमारे पास उसके regarding अगर कोई unregistered document भी है तो वो effect के अंदर आ जाएगा उस register document के अलावा or to any document mentioned in subsection 2 of the same section या फिर जो भी हमें subsection 2 के अंदर दिये गा है जो exempt documents होते है or to any registered document which had no priority under the law to enforce to the commencement of this act. एक तरीके से register document को हम क्या मान लेते है priority मान लेते हैं in comparison to unregistered document लेकिन यह जो subsection 2 के अंदर बताएगा है इनके अंदर हम priority नहीं देते हैं उनको तो यह हमने section 47 से लेके section 50 इस audio lesson के अंदर खतम किया अब हम इसका part 11 के अंदर करेंगे जिसके अंदर हम duties and powers of registering officers को देखेंगे